Hello everyone, हम देख रहा है subject discrete mathematics और ये subject के अंदर हमने start किया था unit number 1 और उसमें अभी जो हम topic देख रहा है वो है counting counting के अंदर हमने already permutation and communication के बारे में discuss किया था और हमने उनके base पे बहुत सारे example भी देखे थे वो आपको देखना हो तब previous वीडियो जो है वो आप पहले देख सकते हो और हमने जो last वीडियो में क्या देखा था start किया था वो था counting के अंदर ये binomial coefficient okay binomial coefficient and हमने देखा था pascal triangle देखे ये okay pascal triangle so binomial coefficient and pascal triangle के बीच में क्या relation है वो एक दुसरे के साथ किस तरह से relate करते है वो हमने previous वीडियो के अंदर देखा था तो वो आप देख सकते है तो आज हम क्या करेंगे ये binomial expansion जो है वो और ये pascal triangle के base पे एक एक example देखेंगे किस तरह से example आते है और किस तरह से हम उसको expand या तो उनकी value है जो है हम find कर सकते है by using the binomial theorem या pascal triangle राइट तो see उसके लिए मैं आपको बताता हूँ एक example देखेंगे ये ये मैंने solve किया है थोड़ा light दिख रहा है ये फोटो में ऐसा हो गया देखें क्या है example expand क्या है x minus 3y raise to 5 using binomial theorem so binomial theorem का जो statement है वो आपको याद रखना है हमने देखा था कल कि binomial का मतलब क्या होता है कि कहीं पे भी ऐसी कोई event है ऐसी कोई situation है कि हमें दो ही possibility बिल रही है एक possibility को हम बोलते है a एंद दूसरी possibility को बोलते है b उसका हम summation करेंगे और उसका exponent में क्या लिखता हूँ अभी n general form में तो इनका जो हमें find करना है expansion उसको expand करना है तो किस तरह से करेंगे binomial theorem का statement तो वो क्या लिखेंगे summation r equal to 0 to n n जो है वो total उसमें से r जो है वो select करने है रहते है object उसकी बात कर रहा हूँ right n means total object कितने है और r जो select करने वाले है वो तो क्या हैगा n c r into a raised to n minus r into b raised to r यह हमें याद रखना है यह binomial theorem का statement simple ओके यह use करके तो हमें question में इस तरह से दिया होगा so यह हम summation वाला expansion यूज़ करके हम आराम से हम उसको जो भी question है उसको हम expand कर सकते है right तो देखें यहाँ पे हमें question जो दिया है वो है यह वाला x minus 3y raised to 5 so मैंने यहाँ पे जो भी मैंने यहाँ पे अभी rate color में जो भी बताया बस वो ही binomial theorem का statement मैंने यहाँ पे लिखा general form में right so वो हम use करेंगे तो देखें इसको compare करते हम a plus b raised to n है और हमारा question क्या है x minus 3y raised to 5 है तो उसका मतलब क्या हो जाएगा c यह n की value क्या हो जाएगी देखें 5 n क्या हो जाएगा हमारे लिए यहाँ पे 5 और देखें a क्या हो जाएगा x तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ x जो है sorry a जो है वो क्या हो जाएगा x and b जो है देखें b क्या हो जाएगा यहाँ पर minus है था minus को consider करना पड़ेगा क्या हो जाएगा minus 3y तो इतना पता चल गए आपको n5 a equal to x लेना है और b equal to क्या लेना है minus 3y बस यह सारी चीज़े इसमें रख तो यह पूरे equation में तो देखो यह जो question है उसका x5 जो करना है वो लिखा यहाँ पर इसकी जग़ पर equal to summation अब यहाँ पर r equal to क्या है 0 to 5 तो यहाँ पर n के value क्या है 0 to n है general form में n के value 5 है तो हम क्या लिखेंगे 0 to 5 लिखेंगे बाद में ncr तो ncr की formula ही यहाँ पर रखे ncr की formula क्या होती है combination की n factorial divide by n minus r factorial into r factorial तो यहाँ पर मैंने क्या किया है n के value enter कर दी है n क्या है 5 तो यह 5 factorial यहाँ पर n minus r तो 5 minus r factorial into r factorial into यहाँ पर क्या है देखे a raise to n minus r आता है ना देखो यह a raise to n minus r तो देखो a की value क्या है x तो मैंने क्लिखा x raise to n की जग़ पर 5 minus r into b raise to r तो b क्या है हमारा दिखे माइनस 3y तो माइनस 3y raise to r हो गया इतना बस अभी example खतम हमारा बहुत easy है अब क्या करेंगे अब उसका expansion करेंगे यहाँ पे जो दिखे यह r 0 से start होता है तो पहले 0 रखो यह term आएगी plus 1 रखो यह term plus 2 रखो plus 3 plus 4 and plus 5 यहाँ पैंड हो गया बस यह जो अंदर का जो equation है उसमें r के value हम रखते जाएंगे और summation करते जाएंगे so r के value start हो दिए 0 से तो पहले 0 रखो तो क्या होगा यह 5 factorial यह 5 minus 0 factorial तो 5 factorial हो जाएगा और यहाँ पे 0 factorial right r के value यहाँ पे भी आप 0 रखो तो 5 minus 0 5 होगा तो x raise to 5 होगा minus 3y raise to 0 हो जाएगा right तो देखे मैं आपको डाइरेक्ट लिए बताता जाता हूं answer भी यह 5 factorial 5 factorial cancel 0 factorial का answer क्या होता है 1 होता है यह याद रखना 0 नहीं होता है 1 होता है यह minus यह base है और उसका power क्या है 0 तो इनका answer भी क्या हो जाएगा 1 तो देखो यह भी 1 आया यह भी 1 आया तो answer क्या है 1 into 1 1 हो जाएगा और यह x raise to 5 तो यहाँ पर हमारा answer क्या है देखो x raise to 5 यह मैंने रिखा है अब देखे next अब यह 0 वाला हो गया plus अब क्या करना है r equal to 1 रखना है तो देखो तो यह 5 फेक्टरल तो रहेगा 5 माइनस 1 यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ यह 1 रख देता हूँ बस यह आया जाएगा तो 5 माइनस 1 क्या हो जाएगा 4 factorial तो 4 factorial इंटू यह 1 factorial यह x raise to 5 माइनस 1 तो यह 4 हो जाएगा और यह minus 3 3y raised to 1 क्या आ जाएगा 1 अब इनका आंसर भी हम देख लेते हैं पहले तो यह 5 फेक्टर हो तो मैं उसकी जगह पे लिख सकता हूं 5 into 4 फेक्टरियो तो देखो 4 फेक्टरियो 4 फेक्टरियो 4 फेक्टरियो कैंसल तो उपर क्या रहेगा 5 ओके और यह minus 3y raised to 1 है तो minus 3y आएगा तो यह plus minus क्या आजाएगा minus लेकिन मैं आप ही direct नहीं बताता हूं यह plus लिखा यहाँ पे यह 5 आएगा तो यह 5 लिखा है और यह क्या आएगा दिखिए x raised to 4 तो यह x raised to 4 और यह minus 3y तो यह minus 3y तो इतना लिख दिया है ओके पता चला तो इनकी जगह अब इसका आंसर क्या है देखो यह आया अब r की value क्या रखते है 2 तो देखो मैं यहाँ पे 2 रखता हूं सभी जगह बे तो क्या आएगा plus 5 factorial divided by 5 minus 2 तो क्या हो जाएगा 3 factorial तो यह 3 factorial इंटु यह 2 factorial यहाँ पे x raised to 5 minus 2 minus 3 यहाँ पे minus 3y raised to 2 अभी इसका आंसर क्या आएगा तो यह 5 factorial है तो उसकी जगब में लिख सकता हूं 5 into 4 into 3 factorial अब देखिए यहाँ पे यह 3 factorial 3 factorial cancel यह 2 factorial मतलब क्या होता है 2 होता है राइट तो यह 2 cancel तो यहाँ पे 2 रहेगा और 5 into 2 क्या हो जाएगा 10 तो यहाँ पे 10 लिखा है देन यहाँ पे x raised to cube तो x raised to cube भी लिखा है और यहाँ minus 3y square तो minus plus हो जाएगा square है इसलिए तो 3 square मतलब 9 into y square तो देखो यह 9y square आगए राइट तो यह term का answer आया हमारा यह similarly हम क्या करेंगे अभी r की जगब 3 रखेंगे तो देखो यह 3 तो क्या आएगा यह term आएगी ओके 5 minus 2 मतलब 2 factorial यह 3 factorial यहाँ पे 5 minus 3 तो 2 हो जाएगा और यह term आएगी तो उसका जो हम answer find करेंगे तो देखे क्या आएगा इनका सेम ही यह 10 आएगा यह x square और यह minus 3y cube का answer क्या आएगा minus 27y cube similarly हम क्या करेंगे 4 रखेंगे तो यह क्या आएगा 5 minus 4 1 factorial तो यह आगया और यह 4 factorial 5 minus 4 तो यह 1 आगया और यह term आगया तो देखें यह 5 इसका answer जो हो क्या आएगा हमारा 5 यह x is to 1 मतलब x minus 3y is to 4 क्या आएगा 81 into y is to 4 similarly now last value of r 5 तो क्या आएगा 5 minus 5 यह क्या हो जाएगा 0 factorial यह 5 factorial यहाँ पे भी 5 minus 5 0 और यह आजाएगा राइट तो सी इनका answer यह 5 हो जाएगा तो यह इसका answer क्या आजाएगा 1 और यह x raise to 0 का भी 1 हो जाएगा तो 1 into 1 इनका जो भी answer आएगा वो हम यहाँ पे लिखेंगे minus 243 y raise to 5 अब उसको simplify को दो plus minus तो देखें यह x raise to 5 x raise to 5 यह plus और यह minus क्या हो जाएगा minus 5 into 3 15 x raise to 4 y देखें अब यह क्या हो जाएगा 10 into 9 90 x cube y square x cube y square यहाँ पे plus into minus क्या हो जाएगा minus 10 into 27 क्या हो जाएगा 270 x square y cube x square y cube यहाँ पे 5 into 81 क्या हो जाएगा 405 यह x into y raise to 4 यहाँ पे यह plus minus minus 243 y raise to 5 तो यह हो गया तो देखें यह मैं आपको पूरा example बता देता हूँ देखें राइट तो आप binomial यूज करके आप इनका expanser इन तरह से यह उसका statement यूज करके आप easily कर सकते हो आप इसकी जगह आप कोई भी example आपको दे दे यहाँ पर तो क्या करते है x minus 3y raise to 5 दिया है तो 5 की जगह पर 4 दे दे 6 दे यहाँ पर exponent change हो जाता है यहाँ तो 3y यहाँ पर 6y कर दे राइट कुछ भी changes करके दे आपको आना चाहिए यह मैंने आपको अच्छे चरह से समझाया है अब देखें यही expansion इसी type का example का expansion जो हमें pascal triangle यूज करके करना है तो कैसे कर सकते है उसके लिए मैं और एक example लेता हूँ c यह मैं direct लेता हूँ यहाँ पर ओके देखिए example क्या है मैं आपको बोलता हूँ आपको एक example simple सा की find a plus b raise to 8 using pascal triangle getting so यह हमरा question है a plus b raise to 8 उनका ही हम expansion करना है ना find करना मुद्ट अब उसको expand ही करना है बट यहाँ पर binomial चरम यूज नहीं करेंगे क्या करेंगे हम pascal triangle तब भी हम same answer लाग सकते रइट तो दोनों pascal and binomial एक दूसरे के साथ accelerator करते ही है वो हमने कल देखा था प्रिवस वीडियो में तो मैंने आज binomial वाला statement लेके किस तरह से करना है expansion वो भी बताया और यह pascal triangle यूज करके कैसे करना है वो भी मैं आपको directly बता देते हूं अच रैट तो देखे यहाँ पे हमारे पास क्या है यह a plus b raise to exponent क्या है देखे यह 8 दिया है रैट exponent क्या है 8 है तो हमें पास कल triangle बनाना पड़ेगा अब 2 exponent 8 तो जैसे हमने कल देखा था कि यह जो है यह कब आता है जब a plus b raise to 0 करेंगे तब 1 आता है यह जो है 1 1 का बाता है जब a plus b का exponent 1 होगा तब यह a plus b आता है रैट similarly यह 1 to 1 का बाता है कि जब a plus b का square करेंगे तो क्या होगा a square plus 2ab plus b square मितलब हम यहाँ पे क्या करते है यह जो उसका coefficient रहना यह a का 1 b का 1 तो यह 1 1 किया यहाँ पे a square का 1 यह 2 और यह 1 तो यह 1 to 1 आया रैट इस तरह से आप यह 0, 1, 2, अब 3 exponent लोगे तो इस तरह से आएगा रैट तो इस तरह से यह pascal triangle बनता है लेकिन आपको swat में लिखना तो किस तरह से लिख सकते है इस तरह से यह 2 part होता है अब यह 2 part देखो यह जो है आपके सारे 1 ही आएंगे लेकिन यह जो middle वाले जो है सारे digit वो कैसे हम लाएंगे तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा देखिए यह यह आता है addition करना है यह 1 plus 1 के हो जाएगा 2 अब देखिए next इस तरह से मैं लिखोंगा तो क्या आएगा यह तो 1 रखेंगे यह 1 and 2 का answer 3 1 plus 2 2 plus 1 3 और यह 1 as it is इस तरह से आपको यह 0 के लिए है यह जो है मैं अलग से लिखता है यह 0 exponent के लिए यह 1 के लिए यह 2 यह 3 यह 4 5 6 यह जो rate color में है यह 7 और end में जो है वो 8 क्यूंकि हमें क्या दिया है यहाँ पर a plus b raise to 8 दिया है तो 8 exponent तक हमें जाना है यह जो सारे जो coefficient है वो हमें लिखने है पहले उसके उपर से हम पूरा उसका expansion का equation जो वो लिखेंगे पता चला इस तरह से आप sum करते जाये तो आपको मिल जाएगा बहुत easy है वैसे देखो मैं बताता हूँ अभी यह तो same रहेगा 1 लिकिन यह 7 लाना दा 1 plus 6 7 6 plus 15 21 15 plus 20 35 20 plus 15 35 15 plus 6 21 6 plus 1 7 आगया similarly आप कर सकते हो 1 plus 7 8 7 plus 21 28 21 plus 35 56 राइट उसी सब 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 भी find कर सकते हो अब देखे यह हमारे पास आगया तो इस तरह से उसका जो expansion है ना इस तरह से हम लिख सकते है आराम से किस तरह से देखे हमें किसका करना है इनका a plus b raise to 8 का राइट तो पहला जो है यहाँ पे दो coefficient है ना a and b तो a को n से start करना है ओके बाद में a की highest power क्या है 8 और यह b 0 और यह जो coefficient है वो यहाँ पे आगे 1 आएगा plus अभी यह क्या है 8 है अभी यह जो 8 है यह a का exponent जो है 8 उसको एक decrease करो तो क्या आएगा a raise to 7 और b का increment करो तो क्या आएगा b raise to 1 जलब b 8 यह आगा देखो पहला यह b raise to 0 तो 1 आता है तो क्या आएगा only a raise to 8 यहाँ से आएगा यह क्या आगा 8 a raise to 7 into b अभी जो next है तो वो क्या लिखेंगे plus यह next coefficient क्या है 28 तो 28 यहाँ पे a का एक पावर कम करिए तो 6 आएगा और b का एक increment करिए तो क्या आएगा देखो यह आगा उसी इसाब से हम सभी का करेंगे कैसे मैं directly बताता हूँ 28 के बाद क्या है 56 तो देखो 56 यह 70 56 again 28 8 प्लस सभी का प्लस करते जाए और रखते जाए बाद में यह जो सारे coefficient लिखे है उसके साथ multiply क्या करना है तो यहाँ तक तो हमने देखा अब 50x तो यह a का प 4, 3, 2, 1 और 0 तो यह a raise to 0 तो 1 हो जाएगा तो यहाँ पर end में a raise to 0 हो जाएगा और b का एक add कते जाओ, increment कते जाओ तो यह यहाँ तक तो देखा 2 बाद में 3, 4, 5, 6, 7 और end में क्या हैगा 8 इस तरह से Pascal triangle यूज़ करके यह जो हमने दिया था question जो लिया था हमने उसका जो expansion है ह हम directly कर सकते हैं बहुत easy तरीके से राइट तो आज हमने वीडियो में क्या देखा दो example देखे एक तो ऐसे question है उसका expansion हमने इस तरह से Pascal triangle यूज़ करके किया और दूसरा यह same question expansion जो है यह वह हमने क्या यूज़ करके किया हमने binomial थिया रहू गड़ी और example भी है अलग तरीके से जो exam में आता है वो हम next video में देखेंगे